Hello friends, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा कुरकुरा नाश्ता की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे आप बहुत ही जल्दबाजी में एकदम फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। इसे आप सुबह शाम की चाय के साथ या फिर घर में कोई गेस्ट आ जाए तो उन्हें भी इस नाश्ता को आप बना करके खिला सकते हैं। इस नाश्ता को मैं आज बनाने वाली हूँ ब्रेड और उबले हुए आलू से। उसके लिए मैंने यहाँ पर चार पीस ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं और दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिया है, जिसको कि पहले ही ग्रेट करके लिया है। अब एक बाउल में हम पानी ले लेंगे। अब बाउल में पानी ले लेने के बाद एक एक करके ब्रेड के स्लाइसेस लेते जाएंगे और इस तरीके से पानी में डिप करते हुए इनका पानी हम निकाल लेंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहने देंगे, तुरंत ही इसमें पानी में डालेंगे और निकाल लेंगे। ब्रेड एकदम से सॉफ्ट हो जाएगी और इस तरीके से दबाते हुए इसका पानी निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ पर चारों ब्रेड को इस तरीके से पानी में डिप करते हुए इसमें से सारा पानी निकाल लिया है और इसे एक बाउल में रख लिया है। अब हम एक दूसरा बाउल ले लेंगे, इसमें ग्रेट किए हुए आलू को डालेंगे। बाउल में आलू को डाल लेने के बाद अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले बहुत कम ही इसमें ऐड करेंगे, ज़्यादा मसाले का यूज नहीं करेंगे। तो मसालों मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा का पाउडर और साथ में आधा चम्मच जितना चाट मसाला। अगर, अगर आपके पास चाट मसाला नहीं हो तो आप यहाँ पर आमचूर का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। साथ में थोड़ा सा अदरक क्रश किया हुआ डाल लिया है मैंने, दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल लिया है और चार चम्मच यहाँ पर मैंने चावल का आटा डाला है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं हो तो आप यहाँ पर बारीक वाली सूजी को पीस कर भी डाल सकते हैं। साथ में स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला है धनिया का पत्ता, जिसको मैंने बारीक कट करके डाला है। साथ में आधा चम्मच जितना ऑयल डाला है, जिससे ये हाथों में चिपकेगा नहीं। अब फिर से इनको एक बार मिक्स कर लेंगे और एकदम से डो के फॉर्म में इसको ले आएंगे। तो देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है,
और इसे डो के फॉर्म में ले आया है। अब यहाँ पर हम एक चकला ले लेंगे, उसके ऊपर पहले से ही मैंने ऑयल लगा करके रख लिया था। अब इस डो को अच्छी तरह से फैला लेंगे, किसी स्पैचुला या फिर चम्मच की सहायता से इसको चौकोर शेप में फैला लेंगे। तो देखिए मैंने इसकी थिकनेस जो है बहुत मोटा भी नहीं रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखा है, मीडियम थिकनेस का इसको फैला लेना है। ऊपर से एकदम से चिकना कर लेना है। अब इस तरह से इसको फैला लेने के बाद पिज़्ज़ा कटर या फिर चाकू की सहायता से इसको कट कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि चाकू में या फिर पिज़्ज़ा कटर में आप पहले से ही ऑयल लगा लीजिएगा, जिससे पिज़्ज़ा कटर या फिर चाकू में ये चिपकेगा नहीं। इसे मैं रेक्टेंगल शेप में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे ट्रायंगल शेप में या फिर क्यूब शेप में भी कट कर सकते हैं, या फिर चाहें तो सर्कल शेप में भी कट कर सकते हैं। तो।
आप इस तरह से कट कर लेने के बाद इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं और जब कोई गेस्ट आए या फिर जब आपको इसे फ्राई करना हो तब इसको फ्राई कर सकते हैं। ये तीन से चार दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। मैं इसे अभी ही बनाऊंगी तो इसके लिए मैंने एक पैन में दो चम्मच यहाँ पर ऑयल को गर्म होने के लिए रख लिया है। ऑयल गर्म हो चुका है। आप चाहें तो इससे कम ऑयल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं या फिर इससे ज़्यादा ऑयल में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाने के बाद एक एक करके नाश्ते को पैन में डाल लेंगे और नाश्ते को पैन में डाल लेने के बाद इसको एक तरफ पहले सिकने देंगे। नाश्ता बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है। इसको फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसे फ्राई करते समय गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई ही रखिएगा। लो फ्लेम पर इसे नहीं फ्राई कीजिएगा, नहीं तो नाश्ता बहुत ही ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। नाश्ता जब एक तरफ से सिक जाएगा तब इसको पलट लेंगे और उलटते पलटते हुए इसको गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको दूसरी तरफ पलट लिया है। अब इसको एक दो मिनट दूसरी तरफ भी सिकने देते हैं। नाश्ते को दूसरी ओर से सिकते हुए भी दो तीन मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा सा प्यारा सा गोल्डन कलर आ चुका है। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा ऑयल को एब्जॉर्ब भी नहीं करता है, बहुत ही कम ऑयल में ये फ्राई हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा नाश्ता सिक करके तैयार हो चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे नाश्ते को फ्राई कर लेंगे और इसे प्लेट में निकालते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे नाश्ते को फ्राई कर लिया है और इसे एक प्लेट में सर्व कर लिया है। नाश्ता देखने में कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। इसे मैंने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसको अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इसको अपने घर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।